अगर आप बार बार मकान के बढ़ते किराए से परेशान हैं या फिर आपका मकान मालिक अगले कुछ महीने में आपका कॉन्ट्रैक्ट रिव्यू करने पर जोर डाल रहा है, तो ये खबर आपको राहत दे सकती है, क्योंकि एक ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार देश के प्रमुख शहरों में किराए में वृद्धि की रफ्तार अब घटने लगी है। ऐसा real estate बाजार में डिमांड एंड सप्लाई के बीच अंतर घटने के कारण हुआ है। किराया घटने के साथ ही इसका एक और फायदा ये भी है कि मकान खरीदने वालों को भी अब मकान का पोजीशन मिलने की उम्मीद बढ़ गई है। हम जिस रिपोर्ट की बात कर रहे हैं वो real estate सलाहकार एनरॉक ने पेश की है। एनरॉक की रिपोर्ट के अनुसार भारत के शीर्ष 7 शहर, जिसमें दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी दिल्ली एनसीआर, मुंबई महानगर क्षेत्र यानी एमएमआर, चेन्नई, कोलकाता, पुणे, हैदराबाद और बेंगलुरु शामिल हैं। इन मेट्रो सिटीज में किराया बढ़ने की रफ्तार 50% तक घट सकती है। यहाँ किराया बढ़ने का सीधा रिश्ता घरों की आपूर्ति से है। दिल्ली और मुंबई जहाँ मकानों की डिलीवरी सबसे ज़्यादा बढ़ी है, वहाँ किरायों की वृद्धि घटकर आधी रह गई है। वहीं बेंगलुरु में मकानों की डिलीवरी पिछले साल से घटी है, जिसके कारण यहाँ के व्हाइट फील्ड में किरायों में वृद्धि सबसे ज़्यादा 4% की तेजी देखी गई है। वैसे किराए की अर्थव्यवस्था की अगर हम बात करें तो जून और जुलाई का महीना किराएदारों के लिए सबसे ज्यादा भागदौड़ भरा होता है। अब क्यों? क्योंकि स्कूलों में पढ़ाई के साथ ही लोग इसी दौरान अपना मकान शिफ्ट करते हैं। इसके अलावा ट्रांसफर पोस्टिंग भी अक्सर इन्हीं महीनों में होती है। यही कारण है कि इसी तिमाही में सबसे ज्यादा किराए में वृद्धि दर्ज की जाती है, लेकिन इस बार इसमें कम तेजी देखी जा रही है। अब कुछ बड़े शहरों में मकानों के औसत किराए पर भी नजर डाल लेते हैं। बेंगलुरु के व्हाइटफील्ड इलाके की अगर हम बात करें तो यहाँ 1000 वर्ग फुट के स्टैंडर्ड 2 BHK flat का औसत किराया 4% बढ़ा है। 2024 की पहली तिमाही में यहाँ किराया 32,500 रुपये प्रति माह से बढ़कर 2024 की दूसरी तिमाही में 35,000 रुपये प्रति महीना हो गया। वहीं नोएडा की अगर हम बात करें तो यहाँ के सेक्टर 150 में औसत किराया मात्र 4% बढ़ा है। 2024 की पहली तिमाही में लगभग 24,000 रुपये प्रति माह से बढ़कर चालू तिमाही में लगभग 25,000 रुपये प्रति माह हो गया है, जबकि पिछली तिमाही में ये वृद्धि करीब 8% की थी। वहीं गुरुग्राम की अगर हम बात करें तो यहाँ के सोहना रोड में किराया 3% और द्वारका में 2% बढ़ाया गया है, जबकि पिछले साल यहाँ 4 से 6% तक किराए बढ़े थे। इसी तरह मुंबई के प्रमुख इलाके जैसे चेंबूर और मुलुंड में भी किराए सिर्फ 2% ही बढ़े हैं, जबकि इससे पहले की तिमाही में वृद्धि करीब 4% थी। हैदराबाद के हाईटेक सिटी और गाचीबोवली में औसत किराए में वृद्धि 5% से घटकर 3% रह गई। किराए में कमी की संभावनाओं के पीछे सबसे बड़ा सपोर्ट मकानों की डिलीवरी में तेजी का है। बड़े शहरों में कई अटके प्रोजेक्ट पूरे हो रहे हैं। देश के प्रमुख 7 शहरों में इस साल यानी 2024 में 5.31 लाख से ज्यादा यूनिट पूरे हो सकते हैं, जबकि पिछले साल की अगर हम बात करें तो सिर्फ 4.35 लाख इकाइयां ही बिक्री के लिए उपलब्ध हुई थी।
इस तरह इस साल 22% ज्यादा घर बाजार में उपलब्ध होंगे। बड़े शहरों की अगर हम बात करें तो सिर्फ मुंबई महानगर क्षेत्र की बात यहां पर अगर की जाए तो 2024 में लगभग 1.61 लाख इकाइयां पूरी होने की उम्मीद है। इसके अलावा दिल्ली एनसीआर में भी 1.44 लाख यूनिट पूरी होने जा रही हैं, जबकि पिछले साल यहाँ 1,14,280 मकानों की डिलीवरी हुई थी। पुणे में भी मकानों की डिलीवरी पिछले साल के 65,000 से बढ़कर इस साल 97,000 होने की उम्मीद है। इसके अलावा हैदराबाद में भी 2023 में 20,500 के मुकाबले इस साल 34,770 यूनिट मकान तैयार हुए हैं। वहीं चेन्नई में भी 2023 में 14,125 के मुकाबले 17,580 यूनिट तैयार हुई हैं। लेकिन बेंगलुरु में मकानों की सप्लाई पिछले साल से घटी है। यहाँ 2024 में 51,685 मकानों की डिलीवरी हुई, वहीं पिछले साल ये आंकड़ा 52,565 था। यही कारण ही है कि यहाँ पर जो मकान है उनके किराए में सबसे ज्यादा वृद्धि देखने को मिली है। ऐसे में अगर आप भी किराए के मकान में रहते हैं या फिर किराए का मकान देख रहे हैं तो आपको इस बार कुछ राहत मिल सकती है। हो सकता है कि आप घर महंगाई का बोझ कुछ कम पड़े। इसके अलावा अगर आप अपने मकान की डिलीवरी का इंतजार कर रहे हैं तो भी यहाँ आपको बड़ी राहत मिल सकती है। कैसा लगा आपको हमारा वीडियो कमेंट बॉक्स में बताएं, लाइक करें। ऐसे और वीडियोस के लिए देखते रहिए Money9 और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल।